आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो हमारी pregnancy है वो healthy हो, इसके कुछ लक्षण होते हैं जो मैंने पर्सनली भी एक्सपीरियंस किया था, क्योंकि जो मेरी pregnancy रही है वो नॉर्मल डिलीवरी हुई है और healthy रही है। तो उन सारे एक्सपीरियंस को आप सभी के साथ मैं यहाँ शेयर करूँगी ताकि आप घर बैठे जान सकूँगी सकोगी कि डेफिनेटली आपकी जो pregnancy है वो एक healthy pregnancy है। तो चलिए मैं वीडियो स्टार्ट कर रही हूँ। इससे पहले मैं ये बता दूँ कि मेरा नाम श्वेता है और मेरा बेटा डेढ़ साल का है और मैं इस चैनल पे अपनी pregnancy, अपनी पेरेंटिंग आप सभी के साथ डिस्कस करती हूँ। तो चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट कर रही हूँ। देखिए, बहुत सारी मदर्स होती हैं, इनकेस वो फर्स्ट टाइम मॉम बनने वाली हैं, उनको मन में बहुत सारी चीज़ों का डाउट होता है कि खुद कैसे जानें। तो देखिए, यहाँ पहला लक्षण मैं आप लोगों को ये बताऊंगी, अगर आपकी pregnancy healthy है तो आपके जो स्तनों में होगा वो हल्का सा आपको पेन महसूस हो सकता है या हल्का सा सूजन महसूस हो सकता है। इतना कि क्लियर आप समझ सकती हैं कि ये आपका pregnancy का टाइम है, तो पहले से अभी के टाइम में आप डिफरेंस देख सकती हैं। ये हो जाएगा पहला लक्षण। दूसरे लक्षण की हम बात करेंगे कि नौसिया होना। देखिए, नौसिया जो है pregnancy के अंदर अगर ये आपको हो रहा है तो ये बहुत अच्छी बात है, ये एक healthy pregnancy को शो करता है, यानी कि healthy pregnancy का साइन है। जैसे कि कुछ लेडीज़ होती हैं जिनको वॉमिटिंग होती है पहले trimesters के अंदर, यानी कि एक से तीन महीने के अंदर, अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है, आपको वॉमिटिंग हो रही है नौसिया के कारण, तो भी आपकी pregnancy healthy है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको वॉमिटिंग की कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, जैसे कि मुझे मुझे वॉमिटिंग की कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी, बट फिर भी नौसिया मुझे था, मॉर्निंग सिकनेस, ये सारी चीज़ें मुझे थी, तो then मेरी pregnancy जो रही वो healthy रही। इस तरह से अगर आपके साथ ऐसा है तो आप इस चीज़ को एक गुड साइन मान सकती हैं। यहाँ पे मैं थर्ड पॉइंट लूँगी, अगर आपको pregnancy के टाइम में फ्रीक्वेंट यूरिनेशन की प्रॉब्लम है, अगर बार बार आपको यूरिन पास करने जाने की प्रॉब्लम आ रही है, तो ये भी एक गुड साइन होता है, यानी कि एक healthy pregnancy का साइन है। फोर्थ हम यहाँ पे ये चीज़ लेंगे आ, कि pregnancy के टाइम में आपने ऐसा सुना होगा कि कुछ कुछ ऐसे फूड आइटम्स होते हैं जिनसे आपको प्रॉब्लम होती है, जिसकी स्मेल से प्रॉब्लम होती है, या फिर ये कहें कि आप उस उस मतलब कि pregnancy के टाइम में आज आप उस फूड को खाना नहीं चाहते या उसकी स्मेल अच्छी नहीं लगती। मैं अपनी केस बताऊं तो आ, मुझे मेरी pregnancy के टाइम में रोटियां जो बनती है तो जो स्मेल आती है वो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं थी, और परवल की सब्ज़ी मुझे नहीं पसंद। ये दो ही चीज़ें मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं थी, पता नहीं क्यों ऐसे मुझे अच्छी लगती है ये दोनों चीज़ें, लेकिन pregnancy में मुझे पसंद नहीं थी। आ, कुछ लोग ऐसे मैंने सुना है कि कुछ लोग बोलती हैं कि आ, चावल नहीं अच्छा लग रहा था, किसी को कुछ कोई और फूड आइटम, किसी किसी को मिल्क वगैरह से प्रॉब्लम हो जाती है। हालांकि अगर आपको मिल्क से प्रॉब्लम हो तो आप मिल्क का पनीर बना के आप खा सकती हैं, लेकिन मिल्क जो है वो कंपलसरी है, बहुत सारे लोगों का मैंने सुना है। लेकिन अगर आपके साथ प्रॉब्लम है फिर भी आप अपने डाइट के अंदर मिल्क को ज़रूर ऐड करें। यहाँ पे हम फिफ्थ पॉइंट नोटिस करेंगे कि बहुत सारी लेडीज़ होती हैं जिनको हार्ट बर्न की प्रॉब्लम होती है। तो अगर आपको हार्ट बर्न की प्रॉब्लम है तो ये एक गुड साइन है pregnancy के अंदर कि आपकी जो pregnancy है वो healthy pregnancy है। आ, ऐसे मैंने बहुत लोगों का ऐसे कुछ कहने सुनने की बातें सुनी है, इसका कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है। ऐसे बोला जाता है कि अगर जो मदर है उसकी अगर हार्ट बर्न ज़्यादा होती है तो होने वाला जो बच्चा होता है उसके जो बाल होते हैं ना, बाल घने और काले होते हैं, ऐसा मैंने सुना था। अब मुझे नहीं पता ये सच है कि नहीं है, क्योंकि इसका कोई भी साइंटिफिक आधार नहीं है। मैंने गूगल से सर्च किया था, मुझे नहीं मिला, इसलिए मैं आपके डाउट को यहाँ पे क्लियर कर रही हूँ। और मैं, मेरी pregnancy में मुझे हार्ट बर्न नहीं हुआ, पता नहीं क्यों नहीं हुआ, मुझे नहीं पता। दो तीन बार ऐसे मुझे एट या नाइन मंथ के अंदर मुझे ऐसा लगा कि दो तीन बार दोपहर में दो तीन बजे के आसपास में मुझे ऐसा थोड़ा बहुत लगा था, ज़्यादा नहीं लगा था। तो ऐसा होता है कि अगर आप मेडिसिन ज़्यादा ले रही हैं या फिर आप जो डाइट लेती हैं वो एक बार में आप ज़्यादा खाना नहीं लें, कम कम करके थोड़े थोड़े इंटरवल पे अगर आप ये चीज़ें खाएंगी तो इसे हार्ट बर्न की प्रॉब्लम कम हो सकती है। और अगर आप अपने डाइट के अंदर अगर आप जूस वगैरह ले रही हैं तो भी हार्ट बर्न की प्रॉब्लम कम हो सकती है। लेकिन इसके बावजूद भी अगर आपको हार्ट बर्न हो रहा है तो ये एक गुड साइन है डेफिनेटली। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। ज़रूर चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिएगा। यहाँ पे मैं एक गुड न्यूज़ आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगी कि मैंने अपना एक ब्लॉग चैनल भी खोला हुआ है। वहाँ पे मैं अपनी डेली लाइफ आप सभी के साथ शेयर करती हूँ। तो वो जो चैनल है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ और कमेंट बॉक्स में भी उस चैनल का लिंक है, तो आप वहाँ जाइए और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे आप कमेंट कर दीजिएगा नेक्स्ट कौन से टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए। और अगर कोई भी क्वेरीज हो तो then comment कर देना, मैं सॉल्व करने की कोशिश करूँगी जितना मुझसे हो पाएगा। और मेरे पास एक कमेंट बहुत आता है कि आप हर वीडियो के बीच में बोलते हो कि ऐसे नहीं, अगर आपको ऐसे प्रॉब्लम है तो आप अपने डॉक्टर से बात करो। जब हम लोग डॉक्टर से ही बात करेंगे तो हम आपकी वीडियो को क्यों देखें? तो देखिए, मैं यहाँ पे एक चीज़ मैं क्लियरली बता दे रही हूँ कि जो pregnancy होती है किसी की भी हो, वो बहुत क्रिटिकल टाइम होता है, वहाँ वो टाइम हंसी मजाक का नहीं है। इसीलिए मैं अपनी एवरी वीडियोस में आप लोगों को बोलती हूँ कि आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप अपने डॉक्टर के पास जाइए, क्योंकि वीडियोस को देख के मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ। मैंने कितनी बार बोला है मैं एक एक्सपीरियंस मॉम हूँ, तो उसी के बेस पे मैं आप लोगों की थोड़ी सी हेल्प करने की कोशिश करती हूँ। चलिए मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।